हेलो दोस्तों, मैं सुमन और आज हम बात करेंगे nodejs के अंदर clustering की आ, कि clustering क्या होती है और हम क्यों यूज़ करते हैं। बेसिकली clustering यूज़ होती है कि परफॉर्मेंस इंक्रीज़ करने के लिए। जैसे आपके सर्वर पे अगर nodejs सर्वर पे अगर आ, बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही हैं एक साथ, जैसे मान लिया कि दो तीन हज़ार रिक्वेस्ट आ रही हैं, तो उस केस में क्या होता है कि जो हमारी nodejs है वो इस हिसाब से आ, डिज़ाइन की गई है कि अगर आप इसको एक मल्टीपल सीपीयू मशीन पे भी रन करेंगे तो ये सिर्फ सिंगल सीपीयू का ही यूज़ करती है बाय डिफ़ॉल्ट। ठीक है, आपने सुना भी होगा कि ये एक सिंगल थ्रेडेड लैंग्वेज है जो सिर्फ सिंगल थ्रेड यूज़ करती है, मतलब सिंगल सीपीयू यूज़ करती है। तो कई बार क्या होता है कि हमारी जो application होती है उसमें हो सकता है बहुत सारी रिक्वेस्ट एक साथ आएँ, जैसे आ, कोई बड़ी application है जिसमें मल्टीपल यूज़र्स यूज़ करेंगे और मैक्सिमम एप्लीकेशंस को करते ही हैं, बहुत सारी रिक्वेस्ट आती हैं एक साथ। तो उस केस में क्या होगा कि जब इतना लोड सीपीयू पे जाएगा, सिंगल सीपीयू पे, तो आपकी application स्लो हो जाएगी। ठीक है, या तो स्लो हो जाएगी या फिर अगर कुछ क्रैश हो गया उस सिंगल इंस्टांस पे या उस सीपीयू पे, तो पूरी की पूरी application ही क्रैश हो जाएगी और जो यूज़र्स होंगे उनको application ऑफलाइन हो जाएगी, मतलब दिखेगी नहीं या वो असेस नहीं कर पाएंगे। तो ये मतलब हमारा आ, कुछ चीज़ें हैं जो हो सकती हैं। बट clustering का क्या होता है कि clustering के थ्रू हम लोग क्या कर सकते हैं कि सारे के सारे CPUs को यूज़ कर सकते हैं। जैसे किसी मशीन में चार सीपीयू हैं तो हम चारों को यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, और प्रोसेसेस को हम लोग असाइन कर देते हैं अलग अलग को। और जो इसमें clustering होती है nodejs में, वो एक लोड बैलेंसर के साथ में आती है जो लोड बैलेंस करता है डिफरेंट CPUs को, वो असाइन करता है कि कौन से सीपीयू को कौन सी प्रोसेस जाएगी। और जो एल्गोरिदम यूज़ होती है इसके लिए असाइनमेंट के लिए, वो होती है राउंड रॉबिन एल्गोरिदम। आपने पढ़ा भी होगा ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर राउंड रॉबिन एल्गोरिदम्स क्या होती हैं और बाकी एल्गोरिदम्स भी होती हैं, बहुत सारी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी आते हैं, तो आप उसके बारे में पढ़ सकते हैं। अगर आ, मेरे से एक्सप्लेनेशन चाहिए होगी तो आप मुझे पूछ सकते हैं कि <clears throat> हम कैसे उसको कर सकते हैं। ठीक है, तो इसमें बेसिकली होता क्या है कि nodejs जो होती है वो इंट्रोड्यूस करती है cluster, जो क्या कहता है मल्टीपल कॉपीज़ बनाता है सेम application की। ठीक है, सेम मशीन में और सेम टाइम पे। और ये मतलब इनमें एक लोड बैलेंसर होता है जो आ, मतलब बैलेंस करता है कौन सी कहाँ जाएगी। ठीक है, बाकी एल्गोरिदम मैंने आपको बता ही दी है। तो ये बेसिक सी चीज़ है कि हमने क्या करना है और ये किस लिए यूज़ होती है। ठीक है, अभी हम लोग इस पर थोड़ा सा कोड करेंगे कि हमारे हम एक application क्रिएट करेंगे जिसमें हम ऐसी प्रोसेस बनाएंगे जिस पे थोड़ा टाइम लगे।
ठीक है। फिर हम उसको एक साइड हम clustering से आ, देखेंगे कि आ, कैसे चल रही है, एक साइड हम विदाउट clustering देखेंगे कि कैसे चल रही है, ठीक है। तो मेनली इसमें होता क्या है कि हम लोग child processes बना देते हैं, ठीक है, और वो child processes क्या होते हैं, अलग अलग सर्वर CPUs पे रन होती हैं, ठीक है। तो child processes आपको पता होगा कि nodejs में कैसे काम करती हैं। child processes, अगर आपने child process कोई बनानी है तो आप cluster से आ, बना सकते हैं, और वो <clears throat> और वो कैसे होती है कि वो आप फॉर्क कर सकते हैं cluster को, तो उससे child process बन जाती है। child process बनाने के और भी तरीके हैं, जैसे स्पॉन मेथड भी यूज़ कर सकते हैं, एग्जैक भी दो यूज़ कर सकते हैं। एग्जैक टर्मिनल में यूज़ होता है, स्पॉन और फॉर्क में थोड़ा सा फ़र्क होता है, ठीक है। किसी टाइम हम लोग अलग से child processes के बारे में भी डिस्कस कर लेंगे। तो आज थोड़ा सा कोड स्टार्ट करते हैं। तो मैंने एक एम्प्टी ले ली है गिट रेपोजिटरी, सॉरी एक एम्प्टी प्रोजेक्ट ले लिया है, जिसके अंदर में मैं सबसे पहले गिट इनिट कर देता हूँ, ठीक है। इसके अंदर में हमारे पास में आप देखेंगे तो, ओ सॉरी गिट इनिट नहीं, इसमें हम लोग करेंगे npm init, ठीक है। पैकेज डॉट जेसन बनेगी इससे, तो मैंने जैसे था वैसे ही रख दिया इसको, ठीक है। अभी हम लोग इसको देखेंगे तो इसके अंदर में पैकेज डॉट जेसन आ चुकी है, मतलब अब हम इसमें npm के थ्रू कोई भी पैकेज वगैरह इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। ये पहला काम हो गया। और थोड़ा सा मैं आपको उसके बारे में बता दूं clustering के बारे में। तो बेसिकली जो इनिशियली रन होता है, कोई रिक्वेस्ट आती है तो ये सिर्फ एक कोर को जाती है, ठीक है। और जो हमारी clustering होती है उसके बाद में ऐसे होता है कि रिक्वेस्ट आएगी, ये सबसे पहले प्राइमरी CPU के पास में जाएगी जो लोड बैलेंसर का काम करेगा, और ये बाकी कोर्स को या फिर बाकी CPUs को प्रोसेसेस असाइन कर देगा। इस केस में अगर कोर वन पे या फिर एक CPU पे अगर प्रोसेस कोई क्रैश भी हो जाती है तो बाकी के चलते रहते हैं, तो आपका जो सिस्टम application है वो अप रहती है और उसमें डाउन टाइम कम से कम होता है, ठीक है। तो ये थी एक सिंपल सी एक्सप्लेनेशन। और इसमें हमें दो चीज़ें इंस्टॉल करनी है, ठीक है। पहले तो एक तो चीज़ इंस्टॉल करनी है एक्सप्रेस, जो हमारा APIs बनाने के लिए पैकेज यूज़ होता है, सबसे फेमस है, ठीक है। और एक हम लोग यूज़ करेंगे, एक पैकेज होता है लोड टेस्ट, ठीक है। आपने इसको ग्लोबली इंस्टॉल कर लेना है। आ, ये मैंने खोला भी हुआ है। ये होता है API को टेस्ट करने के लिए, और ये आपको उसकी सारी की सारी आ, मतलब जो परफॉर्मेंस होती है वो बता देता है इस तरह से, ठीक है। इसमें आप लोग कॉन्करेंसी अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं, कितनी रिक्वेस्ट भेजनी है वो सेट कर सकते हैं। थोड़ी देर में इसको यूज़ करेंगे, मैंने इसको ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है, तो आप इसको यहाँ से इंस्टॉल यूज़ कर सकते हैं। अगर इसके साथ माइनस जी अटैच कर देंगे इंस्टॉल के बाद में, तो ये ग्लोबली इंस्टॉल कर देगा और आप इसको टर्मिनल में रन कर सकते हैं, ठीक है।
एक ये हो गया आ, दो पैकेज। अभी हम लोग इसमें एक अपनी फ़ाइल बनाते हैं इंडेक्स डॉट जे एस और एक छोटा सा चेंज हम लोग पैकेज डॉट जेसन में करेंगे। आ, इसमें हम लोग एक और की ऐड करते हैं जिसका नाम होगा टाइप और इसको कर देते हैं मॉड्यूल। मॉड्यूल से क्या होता है कि जो हमारे इंपोर्ट वाला सिंटेक्स होता है जो आ, हम रिएक्ट में भी यूज़ करते हैं कि इंपोर्ट एक्सप्रेस फ्रॉम एक्सप्रेस या फिर इंपोर्ट एक्सियोस फ्रॉम एक्सियोस, इसमें चलता नहीं है ना, इसमें हमें रिक्वायर करना पड़ता है। तो इससे क्या होता है ये वाला सिंटेक्स भी चल जाता है। तो मैं एक्सप्रेस करता हूँ इंपोर्ट फ्रॉम एक्सप्रेस, ठीक है, और एक पोर्ट डिफाइन कर देता हूँ, जैसे मैंने थ्री थाउजेंड पे कर दिया, ठीक है। मैं इसको सिंपल फाइव थाउजेंड पे कर देता हूँ, क्या पता मेरे थ्री थाउजेंड पे कुछ चला हो सिस्टम में। और एक मैं ऐप ले लेता हूँ जैसा हम करते हैं, ठीक है, एक्सप्रेस के साथ में जब हम सर्वर बनाते हैं, ठीक है। और इसके साथ में हम लोग एक सर्वर रन कर देते हैं ऐप डॉट लिसन, और इसमें फर्स्ट पैरामीटर में पोर्ट नंबर और दूसरे में एरो फंक्शन आता है, या फिर आप इसको मतलब प्रॉमिस की तरह भी यूज़ कर सकते हैं देन और कैच में। तो मैं इसमें कर देता हूँ कि अगर ये रन होता है तो मैं इसको कर देता हूँ app is running on port, ठीक है, और इसके आगे मैं पोर्ट डाल देता हूँ जो भी है मेरा, ठीक है। अभी इसको हम लोग चेक कर लेते हैं। और इसके लिए एक और चीज़ थी कि ये जो मैं एग्जांपल करवा रहा हूँ ये चलेगा नोड के वर्जन सिक्सटीन में, सिक्सटीन एबव में। जैसे मेरे सिस्टम में इस टाइम ट्वेल्व पॉइंट ट्वेंटी टू है तो मैं इसको भी अपडेट कर लूँगा। तो मैं इसके लिए यूज़ करूँगा N V M L S कर देते हैं कौन कौन से वर्जन इंस्टॉल्ड हैं। तो मुझे सिक्सटीन वाला चाहिए तो मेरे पास में ये गैलियम वाला पड़ा हुआ है सिक्सटीन पॉइंट टू ज़ीरो, तो मैं N V M use L T S gallium कर देता हूँ, ठीक है। अभी अगर आप इसमें नोड माइनस बी करेंगे तो हम लोग उसी पे हैं, ठीक है। तो मैं इसको रन करता हूँ। रन करने के लिए node index dot J S, इसमें ये बोल रहा है कि फाइव थाउजेंड पोर्ट पे पहले से कुछ चला हुआ है, तो मैं इसको किसी और पोर्ट पे चला देता हूँ, फाइव थाउजेंड वन पे चला देते हैं हम इसको, ठीक है। मेरा चल पड़ा प्रोसेस, सर्वर रन हो गया node जे एस सर्वर, ठीक है। और अभी हम एक ए पी आई बनाएंगे, ठीक है। मैं सिंपल बनाता हूँ app dot get get A P I, और इस पर मैं कुछ भी रख देता हूँ, जैसे मैं आ, कुछ भी रख देता हूँ कि इंटेंस, ठीक है, जो इंटेंस टास्क होगा इसमें दो पैरामीटर आएंगे, रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स, ठीक है। इसके अंदर हम लोग करते हैं let total equal to zero, और एक फॉर लूप हम लोग रन करेंगे, let I equal to zero, ठीक है, I is less than मैं रख देता हूँ फाइव मिलियन, ठीक है, और आई प्लस प्लस, ताकि थोड़ी CPU-intensive थोड़ी हमारे पास में प्रोसेस बने, उतना इजी ना हो इसके लिए करना, ठीक है। और मैं इसको कर देता हूँ रिजल्ट डॉट सेंड। जब ये लूप रन हो जाएगा तो मैं इसको भेज दूंगा कि the result of the CPU intensive task is, यहाँ पे हम लोग कर देते हैं टोटल, ठीक है, जो ऊपर से हमने डिफाइन किया हुआ है, ठीक है, ठीक है। और इसके आगे एस्केप कैरेक्टर लगा देते हैं, ठीक है। और ये हो गया हमारे पास में। अभी हम लोग इसको रन कर लेते हैं। सीपीयू को मैं दोबारा से रन करता हूँ, ठीक है, और दूसरे साइड में, ठीक है। अब यहाँ पे भी हम लोग एन वी एम यूज़ कर लेते हैं, N V M L S, N V M use L T S gallium, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास में सिक्सटीन वाला चल पड़ा। अभी हम क्या करेंगे कि इसको आ, हमारे पास में ये चला हुआ है पोर्ट नंबर फाइव थाउजेंड वन पे, तो अभी हम लोग इसको टेस्ट भी कर लेते हैं, ठीक है। तो टेस्ट करने के लिए मैं कर्ल यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे किया कर्ल एच टी टी पी, ठीक है, मेरे लोकल पे चला हुआ था H T T P local host five thousand one पे चला हुआ है, ठीक है। और मेरी जो A P I end point था उसका नाम था इंटेंस, और मैंने यहाँ पे कर दिया इंटेंस और इसको रन कर दिया, और मेरे पास में आ गया the result of the C P U intensive task is this, ठीक है। uh, ये इतनी जल्दी इसलिए आ गया क्योंकि एक ही रिक्वेस्ट गई ना, मल्टीपल तो गई नहीं, तो उस केस में ये बहुत ही आ, मतलब जल्दी आ गया हमारे पास में, ठीक है। पर अगर मैं इसी चीज़ को लो टेस्ट के साथ में ज़्यादा मतलब रिजल्ट्स के साथ में अगर ट्राई करूँ तो इसमें आपको लग जाएगा पता कि आ, मतलब आ, थोड़ी दिक्कत है, ठीक है। जैसे मैं अभी N P X load test करता हूँ, ठीक है, माइनस एन, और मैं बार एक हज़ार रिक्वेस्ट भेजता हूँ, ठीक है, माइनस सी और दो सौ की कॉन्करेंसी रखता हूँ, minus K H T T P local host five thousand one पे रन है हो रहा है, और इसका नाम है इंटेंस, ठीक है। इसको रन कर देते हैं, अभी देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। ये क्या करेगा कि वन थाउजेंड रिक्वेस्ट सेंड करेगा इस सर्वर को और दो सौ की कंकरेंसी होगी, ठीक है। तो अभी आप अगर देखेंगे तो मेरे पास मैक्स रिक्वेस्ट एक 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 हज़ार थी, कॉन्करेंट क्लाइंट्स थे आठ सौ, ठीक है। चार कोर पे मेरा चला हुआ है ये इस टाइम। और अगर आप मीन लेटेंसी देखेंगे तो आ, मतलब 1.4 सेकेंड आई है। टोटल टाइम एग्जीक्यूशन को लगा 4.93 सेकेंड्स, ठीक है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सीपीयू ने कैसे ये मतलब रन किया, ठीक है। ये हो गया हमारा पहला आ, केस की जब हम लोग clustering यूज़ नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे कि clustering यूज़ करते हैं इसमें। तो मैं यहाँ पे एक और फाइल बनाता हूँ जिसका नाम रखता हूँ प्राइमरी डॉट जे एस, ठीक है। और इसके अंदर में हम लोग कुछ चीज़ें इंपोर्ट करेंगे। इसको हमें इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आ, हम लोग सबसे पहले क्लस्टर फ्रॉम क्लस्टर, ठीक है, और इसके बाद में इंपोर्ट ओएस फ्रॉम ओएस, ठीक है। तीसरा हम लोग यूज़ करते हैं इंपोर्ट डायरेक्टरी नेम या dir name from path, path module से यूज़ करेंगे। और ये हमें बाय डिफ़ॉल्ट ही प्रोवाइडेड होते हैं nodejs की तरफ से, तो हमें इसको अलग से इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं मिल आ, पड़ती। अगर nodejs एनवायरनमेंट में आप काम कर रहे हैं तो ये आपको मिल जाएंगे वैसे ही। एक करेंगे file U R L to path from U R L, ठीक है, ये चीज़ें। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले आ, जो भी हमारे पास में करंट डायरेक्टरी है उसके पास आएंगे, ठीक है। तो गेटिंग दी करंट डायरेक्टरी, ठीक है। इसके बाद हम लोग करेंगे finding the number of CPUs, system में जितने भी CPUs हैं या मशीन में जितने भी CPUs हैं वो रन करेंगे, वो देखेंगे। इसके बाद हम देखेंगे कि आ, सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि आ, जो प्राइमरी हम लोग सेट करेंगे प्राइमरी प्रोसेस में जो हमारी index dot J S file है, ठीक है, एज प्राइमरी प्रोसेस हम लोग इसको रन करेंगे, ठीक है। इसके लिए हम जो हम लोग मेथड यूज़ करेंगे वो क्लस्टर का सेटअप प्राइमरी, ठीक है, और it will execute the each अब ये हर एक प्रोसेस को रन करेगा स्पॉन्ड होके, मतलब child प्रोसेस में, ठीक है, अलग अलग CPUs को असाइन होंगी। और इसके बाद में हम लोग फॉर्क करेंगे, जितने हमारे पास सीपीयू होंगे उनको फॉर्क करेंगे, मतलब उतनी child प्रोसेस बनाएंगे। और उसके बाद में जब हम एग्जिट करेंगे तो हम इन सभी child प्रोसेसेस को किल कर देंगे, ठीक है, और नई प्रोसेसेस क्रिएट करेंगे उस टाइम पे, ठीक है। तो ये हमारा मेन चीज़ है जो हमने करनी है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, कॉन्स्ट सबसे पहले डायरेक्टरी नेम कर लेते हैं equal to dir name File U R L to path और यहाँ पे import dot meta dot U R L, ठीक है। ये हमें क्या करेगा, ये हमें जो हमारी करंट डायरेक्टरी है, मतलब ये वाली रूट डायरेक्टरी, यहाँ तक पहुँचा देगा, ठीक है। अभी हम लोग टोटल सी पी यूज़ ले लेते हैं कि मेरी मशीन में कितने सी पी यू हैं। तो मैं C P U count equal to O S dot C P Us dot length, ठीक है। तो यहाँ से मेरे सी पी यूज़ आ जाएंगे। और इसके बाद में मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे कुछ लॉग्स लगा लेता हूँ, console dot log the total number of C P Us is, जो मेरे कंप्यूटर में सी पी यूज़ हैं तो सी पी यू काउंट है, ठीक है। और मैं जो मेरे पास में प्राइमरी प्रोसेस की आईडी होगी, ठीक है, जो primary CPU by default चला होगा वो मेरे पास में ये वाला होगा, उसको ऐसे देखते हैं प्रोसेस डॉट पी I D, ठीक है। तो हम लोग इतना हमारा हो गया, इसको हम लोग रन करके देखते हैं कि ये इतना इतना चल रहा है कि नहीं चल रहा। तो मैं इसको यहाँ से एग्जिट करता हूँ और मैं इस बार रन करूँगा प्राइमरी डॉट जे एस, ठीक है। तो इसमें आप देखेंगे मेरे जो मशीन में सी पी यू है वो आठ हैं और प्राइमरी पी I D हमारे पास में ये वाली है, ठीक है। तो अभी हम लोग इसमें आ, सबसे पहले तो इंडेक्स डॉट जे एस को प्राइमरी प्रोसेस में रन करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग यूज़ करेंगे cluster dot set up primary, ये मेथड होता है, ठीक है। और इसके बाद में हम क्या करेंगे, इसके अंदर में एक ऑब्जेक्ट पास करेंगे जिसके में हम लोग पास करेंगे एग्जैक्ट, और इसमें हम लोग करेंगे डायरेक्टरी नेम, जो डायरेक्टरी नेम के अंदर में इंडेक्स डॉट जे एस नाम की फाइल होगी तो वो रन हो जाएगी, ठीक है। और अगले प्रोसेस में हम लोग क्या करेंगे, मैं जितने मेरे सी पी यूज़ हैं उनको मैं फॉर्क कर दूंगा, ठीक है। तो let I equal to zero, I is less than count C P U count, ठीक है, और आई प्लस प्लस, और जितने मेरे सी पी यू इसमें होंगे उनको मैं फॉर्क कर दूंगा, ठीक है। ठीक है, आठ सी पी यू हैं तो आठ बार ये फॉर्क कर देगा इसको। और लास्ट में मेरे को क्या करना है कि जो जब क्लस्टर एग्जिट होगा तो मुझे सारी प्रोसेसेस बंद कर किल कर देनी है, ठीक है। तो इसमें मेरे को तीन चीज़ें मिलती है, सबसे पहले वर्कर, ठीक है, कोड और सिग्नल। इनके बारे में किसी और दिन बात करेंगे ज़्यादा डिटेल में।
तो जब ये एग्जिट होगा तो ये अपने आप ही प्रोसेसेस किल्ड हो जाएंगे, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे वर्कर, जो भी आपका वर्कर है, यहाँ हम लोग बैकटिक्स ले लेते हैं, worker dot process dot P I D, ठीक है, हैज़ बीन किल्ड। यहाँ पे मैं कर देता हूँ console dot log starting new worker, ठीक है, और यहाँ पे हम लोग कर देंगे क्लस्टर डॉट फॉर्क, ठीक है। तो बेसिकली चीज़ क्या होगा कि प्राइमरी जो हमारी प्रोसेस होगी उसमें हम लोग index dot J S run करेंगे, ठीक है, और बाकी जितनी भी हमारी रिक्वेस्ट होंगी वो सारी रन होंगी इसमें। इसमें हम लोग फॉर्क क्लस्टर को इतनी बार फॉर्क करेंगे जितने हमारे पास में सी पी यू हैं, ठीक है, उतनी प्रोसेसेस क्रिएट हो जाएंगी और वो क्या करेंगे फिर उनको हैंडल करेंगे, ठीक है, जो भी रिक्वेस्ट आएंगी उनको हैंडल करेंगे, ठीक है। और उसके बाद में हम लोग जब हमारा आ, मतलब एग्जिट हो जाएगा, काम हो जाएगा क्लस्टर का, तो ये खुद ब खुद ही किल हो जाएंगे प्रोसेस और एक नई प्रोसेस क्रिएट हो जाएगी, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे कि इसको रन कर लेते हैं, ठीक है। तो इसको मैं रन कर देता हूँ। आप देखेंगे कि प्राइमरी आईडी ये आ गई मेरे पास में, नंबर ऑफ सीपीयू मेरे पास में ये वाले आ गए हैं, और ये अगर आप देखेंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ बार ये रन भी हो गया, ठीक है। मतलब आठ सीपीयू थे ना मेरे पास में, तो आठ बार ये रन भी हो गया। और ये सर्वर हमारे पास में चला हुआ। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले आ, जो हमने पहले रिक्वेस्ट सेंड की थी एक हज़ार और दो सौ के साथ में, उसको रन कर लेते हैं। ऊपर वाला हमारे पास में रिजल्ट है जो विदाउट clustering था, अभी हम लोग देखते हैं विद clustering, ठीक है। तो विदाउट clustering हमारे पास में टोटल टाइम जो आया था वो four point nine three seconds आया था। अभी हमारे पास में टोटल टाइम आया है with clustering two point one four second, one four second का, ठीक है। मीन लेटेंसी अभी one point zero six zero zero six, पहले आई थी वन पॉइंट फोर, ठीक है। और आप देखेंगे कि इम्प्रूवमेंट तो काफ़ी हुई है इसमें, ठीक है, और मतलब रिक्वेस्ट हैंडल करने का तरीका तो बदला है। और जो ये टोटल एरर्स ऊपर आपको नज़र आ रहे हैं, इसकी टेंशन नहीं लेनी, ये कोई सर्वर का नहीं, ये इस पैकेज का है कि अगर आप कई बार ज़्यादा हिट हो जाते हैं जैसे कॉन्करेंट क्लाइंट्स, तो ये थोड़े एरर्स वगैरह दिखाने लग पड़ता है, उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं कि हमारे वाले में कोई एरर है। तो आ, ये था मतलब सिंपल सा एक सिंपल सी application जिससे हम लोग clustering को समझ सकें कि clustering कैसे काम करती है। तो बेसिकली इसमें ऐसा है कि हमें सीपीयू में जितने कोर्स हैं उन सभी को यूज़ करना है, ठीक है, हमारी जो भी रिक्वेस्ट आएगी उसको हैंडल करने के लिए, ताकि हमारी जो nodejs application बनी ही इस तरीके से है कि हम लोग मैक्सिमम यूज़ कर सकें सीपीयू का, ठीक है। पर इसमें ऐसा है कि मेन थ्रेड तो एक ही होता है, तो हमें क्या करना पड़ता है, बाकी के कोर्स यूज़ करने के लिए clustering यूज़ करनी पड़ती है। मतलब एक तरीका होता है जिससे हम लोग प्रोसेसेस मैनेज कर सकें, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही था। और सबसे मेन चीज़ की जैसे लाइव सर्वर में आपने nodejs डिप्लॉय कर दिया है ऐप, और उसके अंदर में प्रोसेसेस के लिए क्या आपको ऐसा करना पड़ेगा, मतलब ये भी सवाल होगा कि मेरी application बन गई है तो क्या इसमें मुझे ऐसा करना पड़ेगा, तो ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है। इसके लिए एक बना बनाया पैकेज आता है, उसको आप अपने सर्वर पे रन कर सकते हैं। उसका नाम है PM2, जिसका शॉर्ट में नेम है प्रोसेस मैनेजर, और 2 वो क्या करता है, वो सेम टू सेम काम कर देता है सर्वर पे। उसका काम ही है प्रोसेसेस मैनेज करना, जो हमने यहाँ पे की कि सारे के सारे CPUs का यूज़ करना जो भी हमारे पास में लाइव मशीन पे हैं, तो वो PM2 आपकी तरफ से खुद ब खुद ही कर देगा, आपको उसमें कोई एक्स्ट्रा कोड वगैरह लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। काम वो सेम ही करेगा। अगर कोई इसमें सवाल वगैरह होगा तो आप मुझे पूछ सकते हैं, अगर कोई सजेशन होगी अगली वीडियो के लिए तो भी आप मुझे पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you, bye.